हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं ज्योति आपका स्वागत करती हूँ STUDY GEography चैनल पे। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे PhD admission से संबंधित। फ्रेंड्स, ये जो NOTIFICATION है ये एक central university से आया हुआ है और इसे एनआईआरएफ द्वारा अच्छी रैंकिंग मिली हुई है, उसे हम लोग थोड़ी देर में देखेंगे। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं जो सब्जेक्ट दिया गया है और उसमें सीटों की संख्या। फ्रेंड्स, आप यहाँ देख सकते हैं लेफ्ट साइड में जो कॉर्नर पे दिया गया है वो दिया गया है आपका सब्जेक्ट, देन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है और उसके बाद में जो, अ, राइट कॉर्नर पे दिया गया है वो दिया गया है आपका सीटों की संख्या। और जो सीटों की संख्या है फ्रेंड्स वो टेंटेटिव है, ठीक है। तो चलिए हम लोग, अ, अच्छे से देख लेते हैं। सबसे पहले जो सब्जेक्ट दिए गए हैं और उसमें सीटों की संख्या, बीच में फ्रेंड्स, अ, जो एलिजिबिलिटी दिया गया उसे भी हम लोग, अ, एक सरसरी, अ, नज़र से देख लेंगे, ठीक है। सबसे पहले दिया गया है केमिस्ट्री। केमिस्ट्री में आपकी 9 सीटें दी गई हैं। इसमें आपका मास्टर डिग्री होना चाहिए इन केमिस्ट्री या और केमिस्ट्री के कुछ, अ, जो स्ट्रीम है वो भी दिए गए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इनऑर्गेनिक हो या फिर ऑर्गेनिक हो या फिजिकल हो या एनालिटिकल, अ, एनालिटिकल हो या फिर, अ, बायो इन ऑर्गेनिक दिया गया है। इस तरह से दिया गया है। फ्रेंड्स, अपने सब्जेक्ट की जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसे आप एक बार जरूर रीड आउट करिएगा, क्योंकि, अ, सारी को हर चीज को हम लोग इसमें कवर नहीं कर सकते, इसीलिए, अ, जो इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको जरूर बताऊंगी, लेकिन एक बार जरूर आप चेक करिएगा, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे एरिया दिए गए हैं, जैसे बायोफिजिकल दिया गया है और मेडिसिनल दिया गया है, अप्लाइड दिया गया है, फार्मास्यूटिकल दिया गया है, ठीक है। इसमें आपका केमिस्ट्री में अगर, अ, मास्टर डिग्री है तो इन एरिया में होना चाहिए, नहीं तो फिर आपका, अ, बायोकेमिस्ट्री हो या बायोटेक्नोलॉजी हो या बायोफिजिक्स हो, अ, विद, अ, 60% मार्क्स के साथ होना चाहिए आपका मास्टर डिग्री। 5% का रिलैक्सेशन दिया जा रहा है S C, S T, OBC और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को, ठीक है। ये आपका इंडियन, अ, यूनिवर्सिटी से हो या फिर फॉरेनर, अ, फॉरेन यूनिवर्सिटी से हो, ठीक है। आगे देखते हैं बायो इन्फॉर्मेटिक्स दिया गया है जिसमें एक सीट दिया गया है। इसमें भी आपका मा-, मास्टर डिग्री होना चाहिए बायो इन्फॉर्मेटिक्स, लाइफ साइंस या फिर बायोटेक्नोलॉजी या फिजिक्स या केमिस्ट्री या फिर कोई भी रिलेवेंट एरिया जो इससे संबंधित हो उसमें आपका मास्टर डिग्री होना चाहिए 60% मार्क्स के साथ। 5% का यहाँ पे भी रिले-, रिलैक्सेशन दिया जा रहा है S C, S T, OBC और P D, P W D candidate को। आगे दिया गया है, अ, थ्योरेटिकल एंड कंप्यूटेशनल केमिस्ट्री, ठीक है। केमिस्ट्री में दिया गया है पाँच, दो सीटें दी गई हैं। फ्रेंड्स, जो आपका सब्जेक्ट है उसी में या फिर उसे रिलेवेंट एरिया में आपका मास्टर डिग्री होना चाहिए, जो कॉमन एलिजिबिलिटी सब में दिया गया है। मास्टर डिग्री आपका होना चाहिए 60% मार्क्स के साथ, 5% का रिलैक्सेशन दिया जा रहा है S C, S T, OBC, PWD candidate को, ठीक है। आगे मैं सब्जेक्ट और सीटों की संख्या बता दे रही हूँ, आप एक बार जरूर अपने सब्जेक्ट के सामने जो एलिजिबिलिटी दिया है वो एक बार जरूर चेक करिएगा, ठीक है। आगे दिया गया है theoretical and sorry computational chemistry जिसमें दो सीट है, और कंप्यूटेशनल फिजिक्स दिया गया है जिसमें दो सीट है, मैथमेटिक्स दिया गया है जिसमें एक सीट एक सीट दिया गया है, स्टैटिस्टिक दिया गया है जिसमें कि चार सीट है, फिजिक्स दिया गया है जिसमें तीन सीट है, बॉटनी में एक सीट है, जूलॉजी में चार सीट है, बायोकेमिस्ट्री में छह सीट है फ्रेंड्स, माइक्रोबायोलॉजी है तीन सीट है। फ्रेंड्स जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे मैं कवर कर दूंगी, फिर भी कोई क्वेरी होगा तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, मैं जो है उसका रिप्लाई जरूर करूंगी, ठीक है। आगे देखिए माइक्रोबायोलॉजी दिया गया है जिसमें कि तीन सीटें हैं, एग्री बिजनेस दिया गया है जिसमें चार सीट है, फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी दिया गया है जिसमें कि चार सीट दी गई है, एजुकेशन दिया गया है जिसमें चार सीट है, फिजिकल एजुकेशन दिया गया है जिसमें कि आठ सीट है, कंप्यूटर साइंस एंड टेक्नोलॉजी दिया गया है जिसमें कि नौ सीट है, इन्वायरमेंटल साइंस दिया गया है जिसमें कि नौ सीट है। इन्वायरमेंटल में आप देख सकते हैं इन्वायरमेंटल साइंस में जो स्ट्रीम्स हैं वो बहुत सारे दिए गए हैं, आप एक बार देख लीजिएगा। इसमें से किसी भी में भी आपका मास्टर डिग्री सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ होगा तो आप एलिजिबल हैं, ठीक है। जूलॉजी दिया गया है जिसमें कि एट सीट दिया गया है, आठ सीटें हैं। ह्यूमन जेनेटिक्स दिया गया है जिसमें कि पांच सीट है। मॉलिकुलर मेडिसिन दिया गया है जिसमें कि चार सीट दिया गया है। आगे देख लेते हैं मेडि सॉरी मेडिसिनल मेडिसिनल केमिस्ट्री दिया गया है जिसमें एक सीट है। फार्मास्यूटिकल साइंस दिया गया है जिसमें कि चौदह सीट दी गई। इन दोनों की जो एलिजिबिलिटी है वो एक ही दिया गया है। एम फार्मा आपका होना चाहिए या एमएससी होना चाहिए फार्मा में, ठीक, एम सॉरी एमएस होना चाहिए फार्मा में। आगे दिया गया है फॉर, फार्मा सॉरी फार्माकोलॉजी दिया गया है जिसमें कि दस सीट दी गई है। Mass communication and media studies दिया गया है जिसमें कि पांच सीट है। पॉलिटिकल साइंस दिया गया है जिसमें कि छह सीट है। इंग्लिश में एक सीट है। पंजाबी में चार सीट दिया गया है। लॉ में सात सीटें दी गई हैं। कॉमर्स में पांच सीट दी गई है, ठीक है फ्रेंड्स। इकोनॉमिक्स दिया गया है जिसमें कि चार सीट है। हिस्ट्री में तीन सीट है। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एक अलग से दिया गया है, इसे भी हम लोग थोड़ी देर में देखेंगे, लेकिन सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कौन सी यूनिवर्सिटी है, ठीक है। फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं ये यूनिवर्सिटी है, ये है central university ऑफ पंजाब, ठीक है। इसे नैक द्वारा ए ग्रेड दिया गया है फ्रेंड्स, और इसे एनआईआरएफ रैंकिंग में जो यूनिवर्सिटी की रैंकिंग करवाता है एनआईआरएफ, उसमें इसको एटी सेवेंथ रैंक दिया गया है 2020 में, ठीक है फ्रेंड्स। ये एक रेपुटेटेड यूनिवर्सिटी है और टॉप की यूनिवर्सिटी है, central university है फ्रेंड्स। अगर आप एलिजिबल हैं और आपका सब्जेक्ट है तो आप जरूर फॉर्म को फिल करिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आगे हम लोग देख लेते हैं जो डिटेल्स दी गए हैं वो क्या क्या दिए गए हैं। ये देखिए उसका प्रॉस्पेक्टस है, और जो एकेडमिक सेशन है वो जो एकेडमिक सेशन है वो आपका दो हज़ार इक्कीस बाईस दिया गया है, ठीक है। आगे हम लोग देख लेते हैं जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया था वो क्या दिया गया है। सब्जेक्ट हम लोगों ने देख ही लिया है।
आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है। यहाँ पे फ्रेंड्स दिया गया है आपका मास्टर डिग्री होना चाहिए 60 परसेंट मार्क्स के साथ 5 परसेंट का रिलैक्सेशन दिया जा रहा है S C S T P W D candidate को, ओबीसी कैंडिडेट को, ठीक है। यानी कि आपका मिनिमम 55 परसेंट मार्क्स होना चाहिए। यहाँ पे देखिए दिया गया है फ्रेंड्स कि जी यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट फिजिक्स मेंशन किया गया है, यानी कि फिजिक्स सब्जेक्ट में आपके पास जरूर से यूजीसी, सीएसआईआर या ए एस आर बी नेट या फिर आईसीएमआर, जेआरएफ, डीबीटी, बेट या जेस्ट में से कोई भी जो एग्जामिनेशन वो आपका वैलिड, जो उसकी वैलिडिटी है उसके साथ आपका क्वालिफाई होना चाहिए, ठीक है। या फिर कोई भी नेशनल लेवल का फेलोशिप मिल रहा हो या फिर कोई असिस्टेंट जो है असिस्टेंट फेलोशिप मिल रही हो, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो फिजिक्स में जिनके पास ये जो एग्जामिनेशन है उसमें से कुछ भी क्वालिफाई है तो उन्हें जो है डायरेक्ट इंटरव्यू में अपीयर होना होगा, लेकिन application form को फिल कर, करके डायरेक्ट इंटरव्यू में अपीयर होना होगा। वो जो है एग्जेम्प्टेड रहेंगे टेस्ट से, ठीक है। जो इंट्रेंस टेस्ट होगा उससे वो एग्जेम्प्टेड है। यहाँ पे जो है सब्जेक्ट को फिजिक्स को यहाँ पे मेंशन किया गया, यहाँ भी मेंशन किया गया, यानी कि ये जो इन्फॉर्मेशन दी गई है वो फिजिक्स कैंडिडेट को दी गई है जो कि प्रॉस्पेक्टस में दिया गया उसके अकॉर्डिंग। आगे देख लेते हैं, यहाँ पे दिया गया है ऐसे स्टूडेंट जिनका फ्रेंड्स ये इसमें फिजिक्स का यहाँ ऊपर दिया गया है, देन दिया गया है फार्मास्यूटिकल साइंस और फार्माकोलॉजी और कंप्यूटर साइंस एंड टेक्नोलॉजी में गेट होना चाहिए या जीपैट क्वालिफाई होना चाहिए, ठीक है। फिर फिर दिया गया ऐसे स्टूडेंट जिनका नॉन नेट है या फिर कोई फाइनेंशियली असिस्टेंट या फेलोशिप पा रहे हैं उनको जो कि गवर्नमेंट द्वारा दिया जा रहा हो वो जो है एलिजिबल हैं और इंट्रेंस टेस्ट के थ्रू PhD में एडमिशन के लिए, ठीक है। वो application form को फिल करके जो है एंट्रेंस टेस्ट दे के और इंटरव्यू दे के वो क्वालिफाई करने के बाद PhD में एडमिशन ले सकते हैं। आगे देख लेते हैं क्या दिया गया है। फ्रेंड्स यहाँ से डीएसटी इंस्पायर फेलोशिप दिया जा रहा है, जिसके लिए अगर आप एलिजिबल हैं तो आप फॉर्म को फिल करिएगा, अगर आप एलिजिबल हैं तो आपको फेलोशिप दी जाएगी। आगे दिया गया है जो कट ऑफ होगा, जो इंट्रेंस टेस्ट होगा उसका जो कट ऑफ दिया जाएगा वो आपका 50% उसमें लाना जरूरी है। 50% अगर आप ले आते हैं इंट्रेंस टेस्ट में तो आप एलिजिबल हैं इंटरव्यू के लिए। और फ्रेंड्स 5% का रिलैक्सेस, सॉरी रिलैक्सेशन यहाँ भी दिया जा रहा है S C, S T, O B C और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को, ठीक है। आगे देख लेते हैं, यहाँ पे दिया गया है जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो ओरिजिनल आपको आपका होना चाहिए इंटरव्यू के टाइम, ठीक है। वहाँ पे वेरिफिकेशन होगा आपके डॉक्यूमेंट्स का, तो वहाँ पे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपका होना चाहिए।
जो डेट वगैरह है वो सब चीज़ें आपको बाद में नोटिफाई कर दी जाएगी। चलिए हम लोग आ, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसे हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे कट ऑफ मार्क्स हम लोगों ने देख ही लिया है, ठीक है। आगे देख लेते हैं जो आ, जिन कैंडिडेट का यहाँ पे दिया गया है, जिन कैंडिडेट का UGC, CSIR, ICMR, DBT, BET, JRF qualified है उनके लिए, जिनका जेआरएफ क्वालिफाइड है उनका सत्तर मार्क्स जो है फिक्स है और तीस मार्क्स का इंटरव्यू होगा, ठीक है। या फिर जिन स्टूडेंट का यहाँ आप भी सेक्शन में देख सकते हैं, नेट है, गेट है, जी पैट है, <clears throat> डीएसटी बेट है, जेस्ट है, फिजिक्स में विदाउट जेआरएफ कैंडिडेट, ठीक है, उनके लिए जिनका ये सारे एग्जाम्स क्वालिफाइंग हैं उनका फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपका जो है फिक्स है। जो बीस परसेंट मार्क्स होगा वो आपके परसेंटेज पे होगा। जो ये सारे एग्जामिनेशन है इसमें जो आप मार्क्स पाए हुए होंगे उसके परसेंटेज के हिसाब से आपको बीस मार्क्स दिए जाएंगे। तीस मार्क्स जो होंगे वो आपका इंटरव्यू के लिए है। आगे देखते हैं जो एंट्रेंस टेस्ट होगा उसमें वो सत्तर मार्क्स का होगा और तीस तीस मार्क्स जो होंगे वो आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे क्लियर हो गया। आगे देख लेते हैं क्या दिया गया है, अप्लाई कैसे करेंगे आप। यहाँ पे देखिए लिंक दिया गया है, ये लिंक यहाँ पे आप क्लिक करके एप्लीकेशन में पहले आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, उसके बाद में अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप चाहें इंटरेस्टेड हो तो एक बार आप जरूर देखिएगा। जो इंटरेस्ट टेस्ट का सेंटर है वो आपका कैंपस में ही रखा जाएगा या फिर जहाँ भी होगा, जिस भी डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे दिया गया है, जो भी डिस्ट्रिक्ट दिया गया है वो आपके एडमिट कार्ड पे जो है मेंशन होगा। जो इम्पोर्टेंट डेट है ये बाद में आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा। जो syllabus और पैटर्न है वो आपका जो नेशनल लेवल का एग्जामिनेशन है इसी के आ, इसी के सिमिलर ही होगा, ठीक है। अब फी देख लेते हैं, जो फी दिया गया है वो क्या दिया गया है। यहाँ पे जो जनरल और ओबीसी कैंडिडेट हैं उनके लिए आठ सौ रुपया दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं एससी एसटी कैंडिडेट के लिए चार सौ है और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए कोई फीस नहीं दी गई है। और जो आप फॉर्म सॉरी जो फॉर्म फिल करने के बाद पे करेंगे वो पे आप कर सकते हैं ऑनलाइन ही डेबिट या फिर क्रेडिट कार्ड के द्वारा। फ्रेंड्स इस पीडीएफ में जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी उसे मैंने कवर कर दिया है। आगे लाइब्रेरी और हॉस्टल वगैरह सब दिया गया है कि क्या क्या फैसिलिटी मिलेगी। इसमें अगर आप इंटरेस्टेड हो और फी वगैरह कितना होगा पूरे एक सेमेस्टर का या फिर एक साल का या फिर एक कोर्स का, ठीक है, तो उसे अगर आप इंटरेस्टेड हो, डिटेल्स में पढ़ना चाहते हो तो आप जो NOTIFICATION है उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से जाके आप पढ़ सकते हैं, या फिर मेरे telegram चैनल पे आपको इसका पीडीएफ अवेलेबल करा दिया जाएगा, आप वहाँ से भी जाके डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अभी डेट वगैरह क्या है वो हम लोग देख लेते हैं। जो एडवर्टीजमेंट आया था इसका, उसके वहाँ पे इसका जो लास्ट डेट वगैरह है वो सारी चीज़ें वहाँ पे मेंशन की गई। एक बार उसे देख लेते हैं, देन हम लोग यूनिवर्सिटी पे जाके कैसे आप NOTIFICATION को डाउनलोड करेंगे या फिर कहाँ से application form को फिल करेंगे वो हम लोग देख लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए देख लेते हैं। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो ये एडवर्टीजमेंट है ये आया हुआ था। यहाँ पे डेट भी दिया गया है एडवर्टीजमेंट का, नंबर भी दिया गया है और ये एकेडमिक सेशन भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे हम लोग लास्ट डेट देख लेते हैं, सारी डिटेल्स को हम लोगों ने कवर कर रखा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो स्टार्टिंग डेट है वो 18/8/2021 है। ठीक है, और जो लास्ट डेट दिया गया है वो 1/9/2021 यानी 1 सितंबर तक आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब चलिए हम लोग वेबसाइट पे चल चलते हैं और वहाँ पे देख लेते हैं ये NOTIFICATION आप कैसे डाउनलोड करेंगे। फ्रेंड्स, हम लोग यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यूनिवर्सिटी का जो लिंक है वो यहाँ पे दिया गया है। इस ये लिंक जो है आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे भी आप जाके देखेंगे। यहाँ पे देखिए एडमिशन दिया गया है, यहाँ प्रॉस्पेक्टस भी दिया गया है, आप देख सकते हैं सारे एकेडमिक, यहाँ पोस्ट ग्रेजुएशन का दिया गया है, मास्टर डिग्री का दिया गया है। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको PhD का भी मिल जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो एडमिशन का पोर्टल है वो यहाँ पे आपको मिल जाएगा, एडवर्टीजमेंट यहाँ पे मिल जाएगा, प्रॉस्पेक्टस यहाँ पे है। एडवर्टीजमेंट जो है वो आपका हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है और पंजाबी में भी है, तीनों लैंग्वेज में भी है। और हम लोगों ने जो है इंग्लिश का एडवर्टीजमेंट देख लिया है। आप जिसमें इंटरेस्टेड हो, जिसमें आप सुटेबल लगे आपको, वो एडवर्टीजमेंट को आप डाउनलोड करके एक बार जरूर देख लीजिएगा। प्रॉस्पेक्टस जो दिया गया है वो यहाँ पे भी दिया गया है, आप यहाँ से भी जो है डाउनलोड करके एक बार देख सकते हैं, या फिर आप telegram चैनल पे डाउनलोड करके वहाँ पे भी देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही था। सारी डिटेल्स को हम लोगों ने देख लिया है, कवर कर लिया है। फिर भी कोई क्वेरी हो या कोई सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.